बात है। दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है, हम आज कल भावों के बारे में चर्चा कर रहे हैं। तो अभी तक हमने प्रथम से लेकर लगन चार्ट से लगन से लेकर दश्रम भाव तक विष्थार से जाना है। तो आज उसी के आगे चलते हुए हम बात करेंगे एकादश बहाव की जो एकादश बहाव होता है वो कुंडली में जिसको हम एलेवन्त होस भी कहते हैं लाबस्तान है प्रॉफिट का घर है और यह आप नोट कर लीजिए कि ग्यारवे घर में एकादश बहाव में कोई भी बै दिशा अंतरदिशा में अच्छे रिजर्ट है कोई भी ग्रह रावन ने सभी ग्रहों को जब उसके बेटे का जनम था मेगनाद का तो सभी ग्रहों को उस ने स्ट्रक्शन दे रखी थी कि बच्चे की जनम गुड़ी में एकादश बहाव में आपने स्थेत्व होना है यह की महत्तबता है कि आपको पता है रावन ज्ञानी था सभी विद्धों का ज्याता था और सभी देवता उसके कंट्रोल में थे लेकिन क्या हुआ शनी महराज ने उसका कहना नहीं मांदे तो आपको पता है कि शनी को उसने अपने चार पई के पायों के साथ मांद लिया शनी से रोस टोकर उसने अलांकि शनी को हम अपने जोतिश में सबसी अदर करूर ग्रह मांते हैं शनी जिस जिसके उपर भी आते हैं उसका नुपसान करते हैं लेकिन रावन ने उनको कंट्रोल कर लिया और उनको अपने चार पई के पा सब्सक्राइब लगन लगन है आप यह जो भी आपके पास जातक आता है और दूसरा भाव होता है उसका बैंक बैलन्स का तो दसम भाव जो है वो कारोबार का है अभी जैसे हमने चर्चा किये है हम करम भाव होता है दन सहजवाह फट्र शत्र शत्र कनली अयून हां विजनस करते हैं प्रइवेट बिजनस करें इसकारी नौकरी करें 大म्हें प्राइवेट नौकरी करें तो 10 थाउस हम कारोबार देखते हैं लेकिन जो भी हम काम करते हैं कोई आदमी ध्याड़ी पर मिजदूरी भी करता है तो वो शाम को पैसा मां कोई भी हम बिजनस करते हैं नौकरी करते हैं तो महीने के अंत में या हर रोज हमें प्रॉफिट चाहिए तो कर्मा से दूसरा जनम कुंडली का एकादिश वाव है और इससे हमने यह भी देखना होता है कि हमारे पास मैक्सम्म जो लोग आते हैं कुंडली लेकर या अपना जमनतिति लेकर यह पुछने आते हैं कि मैं किस बिजनस में काम्याब होंगा कौन सी नौकरी करूं या मैं कोई ऐसी सर्विस इ प्रॉफिट आये माता-पिता जब आते हैं बच्चे कर होरोस्कोप दिखाने के लिए तो यह कुश्चिन पुछते हैं कि इस बच्चे को कि स्पीड में डालें ताकि पढ़ाई के बाद यह उसमें पैसा कमा सके क्योंकि दुनिया में आये हैं तो अजीविका तो चाहिए ह हर आत्मी को चाहिए उसके पास पैसा है, नहीं है उसके पास जमीन जाहिदद है, नहीं है लेकिन हर आत्मी को regularly काम दंदा कोई ना कोई रोज का रोज एक अजीविका का साधन चाहिए अब साधन कहा से आएगा यह हम लोगों को बता सकते हैं उसकी जनम कुंडली देखने क यह मतबता 11 था उसकी आप नोट कर सकते हैं कि यह बाव कर्म स्थान से दूसरा बाव है जो भी हमारे कर्मों का फल है हमारे जो भी हम काम मेहनत करते हैं उसका फल है वो इकादश बाव से लिखते हैं ऐसा जैसे कमाई है इच्छाओं की पूर्थी जब कोई पैसा कमाते हैं तो क्या करते हैं कोई घर बनाएगा को गाड़ी लेगा कोई बच्चे की एजुकुशन दिलाएगा कोई अपनी लग्जरी के ऊपर खर्चा करेगा कुछ ना कुछ या में पैसा डालेगा जो भी आपकी जीवन की इच्छ ऑफिन कर लें अब सफेंश खुड़ा होने पीज़ेगा कोई फैसे पैसा मिलना चाहिए या मेरे में रेको बैंक में मुछ मैनेफली पैसा मिलेगा या मोजना बेनिफिन सरकार से होस्ते हैं तो जो भी चीज़े ममनें देखनी है हमिस से दिखने है 11,000 कमाई है इच्छाव की पूर्ति है रिटार्मेंट के बाद का समय और यह भी कुछचन पुछा जाता है कि रिटार्मेंट के बाद मेरी जिन्द्गी कैसी रहेगी Dok कोई मैं नया बिजनस करूंगा या दुबारा से री इंप्लाइमेंट लूंगा या घर में बैठूंगा यह जितना भी क्योंकि हमने पड़ा था टैंथ हूज होता है एक्टिव लाइफ जिंदिगी में कितना टाइम तक आपमी रहता है क्योंकि हर आदमी सारी उमर आदमी सिर्फ पैसे लेते हैं और अर्व्म्हार चबने से लेकर दिधेथ कर देखते पार यह शुक्तार फ्oka में पांई पासे सब्सक्राइबงोर आदमी पूरी अपनीसारा देलिकस करता है आप अपनी सारी रह चाहेंं पूरी कर देता है क्या या मैंस् स्क्रांग दोस्क दोस्तों संग समय वतीद करना जो भी हमारी मदद करेंगे यां की मदद करेंगे हमारे साथ उनके कि रिलेशन कैसे रहेंगे वह भी हम एक आदश बाव से दिखते हैं अब हमने ये भी पड़ा था लगन से थर्ड हौस ओता है वह छोटे भाई वहन हो रहता है और लगन सबस्कान देखते हैं घर में जितनी भी माईजली कारे होते हैं कारे खर में कारे होते हैं जैसे कोई इढर फृतराता है है Sometimes करता है function करता है वह 11 ृश employee ज Douglas जिटने भी महीं आच्छे शुब काम मघली कारे रहेंगे घर में वह सारे 11 ृश से औगे चर्चा करेंगे तो इससे दूसरी शादी पर साइवन से पैदी शादी तो धूर करें हैं आज बहुत यादा रिलेक्षिन्स ख्राब होते थक dog बहुत बार ओणके पास आएंगे जादी कामेगा होगी नहीं होगी एड़ हो बहूं हम 11 तो देखे इसके लबा वाया कान होगा भाई बाजवी यह ही इसी से देखते हैं होता है आपकी और इंद रहा होती है लेफट आप 11 तो से पाई वाजवी दिखते हैं कालपुर्ष की कुणली में जैसे हम पूरी कुम्ली जो एक से बारां तक भाव होते हैं तो ग्यार्म भाव जो होता है लूर लैक का होता है श्रीर का जो अंग है वह 11 ता हुस है इनको पिंडलियां बोलते हैं पिंडलियां का विचार भी इसी से किया जाता है और एक वह चीज़ देखो हमने हमेशा पढ़ा की लगं से 7 अऊसपत्ट्नी का तो लगं से पंचंभाव पुत्र का तोू कुत्तर से साथवाव एक दो तीन चार वांचे साथ लगं से सात्व拜拜 ने का और लड़की के मामले में उसके पती का और यहां से सबस्oug और बहुत कर सकते हैं उसके बाारे में आप जान सकते हैं आप देखें च्छटा वह ने पढ़ा था बीमारी का एक दो तीन चार पांच छै छोटा भाध पढ़ा था। रोगild कर्जा लौस lhos कहा होगा करजब पैसे रिंटरस्स के लिए डिया की रिपेमेंट करने के लिए जचाटा पावद और कर्जा बीमारी के वाद पार क्रिफ लॉपर करचा हो स्लिए इस अगर और कर लॉस 2020 कि अगर कि लॉस दुश्मन कि सधुन के गरbahn दो, तीन, चार, पांच, छे, दुश्मन के जड़ से छटा भाब, दुश्मन का लॉस हो गया, तो आपका प्रॉफिट हो गया, एक आदमी नुपसान करेगा तो दूसरे को फाइदा होगा, दुनिया में यह होता है न, एक आदमी शेर मार्केट में पैसा गवा रहा है, वही पैसा दूसरे आदमी को मिल रहा है, तो इसी तरह यह आपके दुश्मन का लॉस है, और आपका प्रॉफिट है, इंकम इंग्रेंट, और इससे हम यह भी देखते हैं कि सोर्स ओफ इंकम, फाइदा काहों से गा, यहां से तो हमने कर लिया काम, लेकिन काम से कई वर को होता है आदमी को फाइदा नहीं हो, फाइदा देखने के लिए यह देखते हैं, एक आदमी बिजनस करे जा रहा है, लॉस हुए जा रहा है, बिजनस करे जा रहा है, लॉस हुए जा रहा है, नौकरी करी जा रहा है, लेकिन उसको सेलरी टाइम पे नहीं मिल रही है, यहां नौकरी कि दूसरा दूसरा चोड़के तीस्ता करते हैं पेवर लोग हैंगे मैंने च्छे काम किये और सभी में मेरे को लॉस हो गया तो हम उसका एकादश बाव जरूर देखते हैं और उसी के पाद्यम से हम उसका अब लोकन करते हैं कि इसको कौन से कमें सुटिबिल्टी बंदती है करें है आद देखें यहां पर गारोआ भाव हैं आपने पढ़ा हुआ है Huh comment और बारांभां अब यहां पर आशी कोई भी हो सकते हैं और दूसरी बात कोई सो कोई हो सकता है तो यह नहीं है कि एक ही प्यरमिट रहता हैं कि गारवए करना पड़ता है इसके बाद ही आप बता पाएंगे आप धंधा करें नौकरी करें प्राइवेट में जाएंगे या सरकार में जाएंगे और आपको पढ़ाई जो है आपकी की वी को इस करेंगे या आपको कोई फाइदा नहीं होगा कर लेते हैं और दुकान हलवाईगी भूल लेते हैं कि यह दिखा गया है कि और काम वो कर रहा है अपना दुकान कर रहे हैं सो यह सभी चीजों को देखते हुए हम क्या करते हैं कुछ हमारे पास गाइडलाइन जाए 100% तो हम है कौनसा ग्रे है औसे देनेले वाला है लेकिन उसकी उसकी अंतरदशा अंतरदशा uwagę ne компании चीप लेगा ये श्रूरूर मिलेगा लेकिन 100% Tack स्वामी जिस भाव में होगा आदमी उसके साथ जुड़ा हुआ काम करेगा अब अगर एकादश भाव में कोई ग्रह बैठा हुआ है तो उसकी दशा अंतर दशा में आदमी को देखो रिजल्ट मिलते हैं मैंने आपको जैसा कि चर्चा के स्टाइटिंग में बता दिया है कि 11 वह में कोई भी पैठा हुआ प्लैनेट अपनी दशा अंतर दशा में आपको साइदा ही देगा चाहे वह सूरज है शनी है मंगल है बुद्ध है राहू है फुल्वी है एक ही प्लैनेट ऐसा है जो थोड़ा तंग करता है और वो है मून चंदर्मा चंदर्मा अगर 11 अउस में बैठा हो तो थोड़ा तंग करता है क्यों आपको प्रॉफिट देगा लेकिन मन परशान है क्योंकि ये काल पुर्श की कुंडली में 11 साइन है तो 11 नंबर जो इसके मालक हैं कुम राशी के मालक है शनी तो शनी के घर में अगर मून बैठ़ जाता है तो मन परशान है तो इसके लिए एक चोटा सा रेमडी हम बताते हैं लोगों को कि चंदर्मा अगर खराब हो तो दूद का दान करना है और वो कहां पे करना है flavored Dad शनीवार वाले दिन शांग के समय स्मय भेरों के मंदिर में दूद का दान खर जीतने भी प्लाइनेट्स यहां बैठे होंगे वो अपनी गशांतरदशा में अच्छे रिजर्ट्स देगी हां उसमें ये डिपेंड करता है कि वो अगर अपने मित्र की राशी में बैठा हुआ है नीचे उसका जो नीचे राशी है अगर मित्र की है कुछ का राशी है अपनी मुलतर कौन राशी है तो याद तो मैं आपको आगे चले जा रहे हैं एक आदश भाव जो है मैंने जैसा आपको बताया छटे भाव से छटा वाव है एक दो तीन चार पांचे छटे से छटा जो है वह आपके दुश्मन का या दूसरे आदमी के लॉस का घर है और आपके प्रॉफिट का घर है तो किसी से प्याज से पैसा कमा रहे हो किसी साफ़ चया पैसा इंट्रस इंट्रस अफिस देखो ब्याज मिजबूरी में एक है तो उसका नुक्सान rósen आद का फायदा इंट्रस्ट मेंग टेती है लेवन था अ होस थे आपे लेवन्थ मिए अपना बड़े भाई की मदद से इसा कमाएगा धर में अपने बड़े बाई की मदद से इसा कमाएगा भाई या बेहन पुछ पी तो यह बहुत जरूरी है अगर एकादश भाव का स्वामी एकादश भाव नहीं बैटा हुआ है तो हाँ लेवल किस लेवल पर जाएगा मैं आपको बता दिया अगर प्लैनेट उच्का है ग्रै उच्का है मूलतर पॉन राशी में है अपनी राशी में और पावर्फुल है तो बहुत बढ़ी है रहेगा अगर वह नीच का है अस्त है शत्रुशेत्री है तो उसके रिजर्ट्स थोड़े कम होंगे लेकिन जलूर फाइदा देगा अब वही अगर इलेवन था यहां पर मालो अभी यह देख रहे हैं एक नंबर की कुणली में 11 नंबर यहां पर लिखा रखता है तो 11 नंबर का मालिक शनी अब शनी इस घर का मालिक होकर जहां पर कोई प्लैनेट नहीं बैठा हुआ देखो सबसे पहले होता है जो आदमी उस घर का मा ओटर नहीं करती है और यहां प्लैनेट नहीं बैठा हुआ और नीचे भात दस नंबर और अगर स्कामालिक ही है फिर हम देखते हैं कि वो कहां पर बैठा हुए अब यहां देखें अगर 11th house का लॉर्ड 11 भाब का मालिक अगर लगन में बैठ जाए तो लगन कौन है लगन हो आप अपने efforts से अपनी मेहनत से आपको पैसा कमाना पड़ेगा 11th house लॉर्ड अगर लगन में बैठा हुआ है तो अपको अपनी मेहनत से पैसा कमाने पड़ेगा with self efforts और उसकी दशा अंतरदिशा में आप ऐसा कमा होगे आएगा लेकिन मेहनत करने से आएगा अपनी मेहनत से अपना दिमाग लगाने से अपने effort करने से अब दूसरा बाब जो है वो है परिवार का तो कई पर क्या होता है कि अधर दूसरे बाब में बैड़ का है तो हम क्या कहते हैं यह आदमी पैसा कमाएगा अपने फैमिली बिजनस से जो फैमिली बिजनस कर रही है उसी बिजनस में यह ग्रू करेगा यह जो प्रवार के लोग फायर स्टेटस में मार्केट में यह कहीं पर भी उच्छ स्तरिय लोग है उनके साथ कंटेक्ट्स रखने के साथ यह आदमी पैसा कमाता है तो गयार्वें भाव का मालिक अगर लगन में है तो अपने effort से दूसरे भाव में तो प्रवारिक बिजनस से और अपनी फैमिली में हाई स्टेटस वाले रेपुटेट जो लोग है उनके साथ कंटेक्ट रखने से पैसा कमाता है सब देखिए अगर थर्ड होस आ गया हम क्या कहते हैं थर्ड होस आपकी बाजू है थर्ड होस राइटिंग भी है थर्ड होस कम्यूनिकेशन भी है ले दो इसे बंदा एडिटिंग करता है या स्पोर्ट्स गेम्स किहता है यह वी हाथ से अती है सो अगर थर्ड होस में जाते हैं तो आपको पुपलिकेशन से एडिटिंग से कई लोग किताबें लिखते हैं कई लोग न्यूस पेपर में ब्लॉउक लिखते हैं आर्टिकल तो भी एक आपने दम पर चलता है और वह कोई इंडस्री खड़ी कर देता है तो ध्योग से यह इन ट्रांस्पोटेशन से एक देखो यह मैंने आपको बताई इतनी है अब देखना होता है कि 11 जो है उसका मालिक कौन है डिपेंड करेगा अगर बुद्ध आ गया थर्ड में त चनी आ गया तो ट्रांस्पोट आ गया मंगल आ गया तो फैक्ट्री आ गया तो इस तरह से हम आगे इसको करते हैं चर्चा करते हैं अग्देखी फोर्थ और जो है टोंसा था जमीन गया खाग वह कृत्ती बाड़ी विए फोर्थ हूस हों क्या करते हैं अगर आप्मी 11 में कम कहते हैं लोग की का मैं आगा हूँ साबी यूपिता ओड़ी हमनों को अब कहते आदहा है पॉर्थ आदमी प्रोपर्टी रिलेट्टिट काम दंदा करेगा अब रौपर्टी में होतल होतल नीट बिशकता है अची जमीन हो सकती है भी बैसकता है या खेड खल्यान आपए आदमी आधा मेरे पास फॉर्ट मुन था तो मैंने लूट का काम करता है मून है फॉर्थ में जूद्धा काम भी कर सकता है जो जानवर पालते हैं शुकर आ गया तो यह गाइड़ लाइन जाएंगे तो आगे नीचे और जाके इसको करते जाएंगे छोटा-छोटा-छोटा-छोटा-छोटा आगे मिद्टेश में जा सकते हैं प्रिवों तो ह्मिट जो है गाच्वाशमा जो है अगर पंचंव में बैढड़ जाए है कि तो क्या तो सुख सब्सक्राइब पंचमभाव होता है इंटलेश्सेल प्रफेशन का 5 रहां से लेक्टेश्यंगी पांच में घर में अगर चटे का 11 था लॉड अगर पांच में में बैठ गाए हमें उस दिन आपको पताया था 11 था इलेवन था लॉड अगर 6 में बैठ तो क्या करेगा चटा घर किसका है इंट्रस्ट का विमारी का आदमी कैमिस्ट की दुकान खु़ सकता है लेबॉरिटरी पूल सकता है या लोगों को पैसा ब्याज पर दे सकता है फिर क्या कर सकते हैं जब लड़ाई यहणा होता है कोट के चारी में केश चलते हैं तो वकालत से पैसा आत्मी कबाता है तो इलेवन था अगर 6 में हो आपको वकालत से मैडिकल से चैमिस्ट लैब या इंट्रस्ट अब देखें जो सेवन था ना यह पार्टनर्श्ट अब होता है तो इलेवन था लॉड अगर सेवन समय बाट तो आदमी बिजनस करते हैं अब अगे इसको पढ़ेंगे सेवन था पूलिए टेंथ जो है ना टेंथ यह उता है तो करोबर के लिए यह तैंथ हुस भी देखत को यह तो छहते संब कर सकते हैं लुगजीरिस आइटम सी ट्रेडिंग कर सकते हैं इसने सबांगा कर सकते हैं अच्सपोर पक often क्ट्रिश इंपॉर्ट ??? सब्सक्राइब और दूसरा देखें अजर सब्सक्राइब होगी इसको सपोर्टिंग होगी यह वाइफ का गर भी है तो लाबस्तान में आ गया तो पत्नी नौकरी करने वाली होगी इसी से सब्सक्राइब आपको बताया था यह इंशोरेंस का है पुराता तो विवाग जो है माइनिंग करते हैं यह आर्कियोलोजी डिपार्टमेंट है इंशोरेंस है तो जो भी आदमी इंशोरेंस में करने वाले काम में जमीन के नीचे से पेट्रोल गैस पोल निकलता है हीरे ज्वाराद जमीन के नीचे से निकलती है रेत्ता की जो पुदाई करते हैं मिट्टी निकालते हैं यह सभी चीजें आठवेंगर से हम देखते हैं तो इलेवन्त हाउस लॉड अगर्ट में बैठ जाए तो हम इससे चेक कर सकते हैं ठीक